अस्सलामुअलैकुम, welcome to another धमाकेदार वीडियो ऑफ स्पाइसी रिव्यू। मैं हूं आपके साथ मारिया अली। उम्मीद करती हूं आप बेहतरीन होंगे, मज़े में होंगे और पाकिस्तान में सर्दियां एंजॉय कर रहे होंगे जो कि जाने वाली हैं। आज जिस इलाके में मैं हूँ वहाँ पर काफ़ी ठंड है और बहुत ही ज़्यादा ठंड है। मेरे साथ आपने मेरी वेकेशन एंजॉय करनी है और इनका हिस्सा बनना है तो मेरा पिन किया हुआ व्लॉगिंग चैनल जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और उसका हिस्सा बन जाएं। Sana javed Sania Mirza का प्रेशर बर्दाश्त ही नहीं कर पाई। Sana javed के जाते ही शोएब मलिक की परफॉर्मेंस बहुत बेहतर हो गई और लोगों से उन्होंने दाद भी समेटी। ये क्या मामला है? क्यों सना जो है वो पनौती बन गई हैं, मनहूस करार दी जा रही हैं शोएब के लिए, और सानिया को जो है अभी भी सानिया सानिया का राब अलापा जा रहा है और सानिया की मोहब्बत में लोग जो है सना को और शोएब को इग्नोर करते हुए नजर आ रहे हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। आखिर वही हुआ जिसकी उम्मीद थी। शोएब मलिक Sana javed से शादी जो है करने के बाद मुसलसल बुरी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, मुसलसल उनको ट्रॉल किया जा रहा है, मुसलसल नफ़रत का सामना कर रहे हैं, मुसलसल लोग उनको जो है वो नापसंद कर रहे हैं और परफॉर्मेंस तो उनकी बहुत ही बेकार जा रही थी। उनकी टीम कराची किंग्स जो है वो बुरी तरह से हार रही थी उनकी परफॉर्मेंस की वजह से। सना स्टेडियम पहुंच जाती और तैयार होके बिल्कुल Sania Mirza अपने आप को समझना शुरू हो जाती, उनकी तरह कपड़े पहनती, उनकी तरह बिहेव करती, उनकी तरह एक्ट करती, उनकी तरह स्टाइल मारती। तो वहाँ पे जब ये जाती अपने आप को ये खुद Sania Mirza समझ रही तो लोग Sania Mirza Sania Mirza के नारे लगाते, तो ये बड़ी मुस्कुरा के उधर देखती हैं और बाद में इनको एहसास होता कि मैं तो Sana javed हूँ। Sania Mirza को जो है ज़िंदगी से निकालने के लिए उनकी, और Sania Mirza बनते हुए वो ये भूल गई कि वो Sania Mirza नहीं, वो तो Sana javed हैं। काफ़ी ज़्यादा लोग उनको ट्रॉल कर रहे थे स्टेडियम में, Sana javed को Sania Mirza कह रहे थे और शोएब को देखते ही Sania Mirza के जो है नारे लगा रहे थे, तो दोनों के चेहरे जो है वो लटक जाते थे। मुल्तान, लाहौर और कराची में मुसलसल बुरी तरह से फ्लॉप हो गए। बुरी परफॉर्मेंस के बाद आखिरकार रावलपिंडी में शोएब मलिक सना के बगैर पहुंचते हैं और वही <laughs> जो है दिन उनके लिए अच्छा साबित होता है। परफॉर्मेंस अच्छी दे दी उन्होंने, कराची किंग्स को मैच भी जितवा दिया और सोने पे सुहागा ये हुआ कि उनकी बीवी नहीं थी और लोग ये कहने पे मजबूर हो गए कि भाई तुम्हारी ज़िंदगी में तो ये मनहूस बनकर साबित हुई है। खैर ये बातें हम तो मानते नहीं हैं, लेकिन लोग इसको एसोसिएट कर रहे हैं जो चीज़ें हैं कि जी तुम्हारे लिए तो लकी नहीं है, तुम्हें तो बस जब से तुमने इससे शादी की है लोग ट्रॉल कर रहे हैं, तुमने जो है एक धोखेबाज से शादी की लेकिन तुम खुद भी तो धोखेबाज हो, इस तरह की बड़ी बातें लोग कर रहे हैं। और इस मैच के जीतने के बाद तो लोग इतना ज़्यादा ट्रॉल कर रहे हैं कि देखो जी ये नहीं गई तो आप मैच जीत के तो इनको मत लेकर जाया करें, ज़िंदगी में किसी भी इंपॉर्टेंट काम में सना को साथ ना रखिएगा। पाकिस्तान सुपर लीग की फ्रेंचाइज कराची किंग्स के हर मैच के दौरान कैमरामैन जो है ग्राउंड में बैठी क्रिकेटर शोएब मलिक की तीसरी अहलिया Sana javed को खुसूसी तवज्जो देते थे। वो भी किसी वजह से देते थे, आप सबको पता है कि वो भी इसी क्लब का हिस्सा होंगे जहां पर वो Sania Mirza को पसंद करते थे। यही वजह है कि सोशल मीडिया पर Sana javed आजकल काफ़ी इन हैं और उनके चेहरे के तासुरात पर खूब तबसरे किए जाते हैं।
गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान सुपर लीग नाइन की फ्रेंचाइज कराची किंग्स के ऑलराउंडर शोएब मलिक सिर्फ 12 रन बनाकर पवेलियन लौट गए थे, जिस पर ग्राउंड में बैठी उनकी अहलिया Sana javed बहुत ही अफसुर्दा हो गई थी। फुल फुटेज खा रही हैं, फुल एक्टिंग कर रही हैं, फुल जो है ड्रामे कर रही हैं। उनको लग रहा है कि ये भी उनका किसी ड्रामे की कोई सीन है। अदाकारा की मायूसी जो है वो कैमरे की आंख ने महफूज कर ली और ये मंजर देखते ही सोशल मीडिया की जीनत बन गए और लोग इस पर बहुत खुश हो रहे थे। यानी कि अब ये हाल हो गया कि उनके अफसुर्दा होने पर लोग खुश हो रहे हैं। अब गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान सुपर लीग के अहम मैच में कराची किंग्स ने क्वेटा ग्लैडिएटर्स को यकतरफा मुकाबले के बाद सात विकेटों से हरा दिया। मैच के दौरान शोएब मलिक जो है वो सत्ताईस रन बनाकर नट आउट रहे और अपनी टीम को फतह दिलवाने में कामयाब रहे। Sana javed खुद तो वहाँ पे मौजूद नहीं थी, उनको भी पता चल गया कि मैं कितनी पनौती हूँ, कितनी मनहूस हूँ उनके लिए। जब जाती हूँ जो है वो लोग Sania Mirza को याद करते हैं और हम दोनों जो है वो मुँह लटकाते हैं और शोएब की परफॉर्मेंस पे काफ़ी गंदा असर पड़ता है। जिस क्लब से वो खेल रहे हैं यानी कि कराची किंग्स जो है वो बहुत तरीके से जो है शोएब को बकअप करने की कोशिश कर रहा है। कभी कहता है कि जी वो केक कटवा लिया, कभी कुछ कभी कुछ, लेकिन परफॉर्मेंस तो इससे बेहतर नहीं होती। परफॉर्मेंस तो इसी तरह बेहतर हुई जब उनकी बीवी, तीसरी बीवी नहीं जाती। वहाँ पे सना खुद तो नहीं थी, आ, लेकिन उन्होंने अपने शौहर को जो है, नए शौहर को हीरो करार दे दिया। पिछले शौहर को भी वो काफ़ी हीरो करार देती थी, जब उनके कॉन्सर्ट्स वगैरह में जाती थी तो बहुत उनको बकअप करती थी। Sana javed ने जी अपने इंस्टाग्राम पर एक तस्वीर लगाई है शोएब के साथ, मैच ख़त्म करके वीडियो शेयर की है और साथ में कैप्शन जो है वो आग की इमोजी, जीत का जश्न, पता नहीं क्या क्या इमोजीज लगाए हैं और शोएब मलिक को हीरो करार दे दिया। लोग नीचे लिख रहे हैं कि हीरो तो वो अपने बेटे का नहीं बन सका तो तुमने इसको हीरो बना दिया। अब जी लगता है कि काम ऐसे ही चलेगा, शोएब मलिक को अकेले ही परफॉर्म करना पड़ेगा, क्योंकि जब ये जाती हैं तो हर तरफ तबाही मच जाती है। लोग इनको अभी तक कबूल नहीं कर पाए, बल्कि ऐसा लगता है कि लोग इनको कभी भी कबूल नहीं कर पाएंगे। जो हरकत इन्होंने की है वो इनकी ज़ाती ज़िंदगी पर मबनी है, लेकिन उससे काफ़ी ज़िंदगी अफेक्ट हुई और जो लोग इनको फॉलो करते हैं वो ये सोचने पे मजबूर हो गए हैं कि अगर हमारे बच्चे भी ये सब कुछ करना शुरू हो गए, लोगों की शादियां तोड़वा कर जो है छः छः महीने बाद अफेयर चलाकर और उसके बाद अपने बच्चों को छोड़कर एक नई मोहब्बत में पड़ जाना, इसका क्या फ्यूचर होगा। आप कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें, आपकी राय बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपसे रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। See you in the next video, bye bye.